नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे जहां भी होंगे। और आज मैं अभी बात करूंगा जो कल एक छोटी सी घटना हुई और उसके बाद थोड़ा सा लोग यहाँ पे भी जैसे जिन जिन जो नए लड़के आए हैं या जो नए आए हैं यहाँ पे, उनके लिए थोड़ा सा पैनिक था। तो फिर उसके बाद कुछ घंटों के बाद इंडिया से भी पूछने लग गए कि ये सिस्टम हुआ वो हुआ। देखिए कि कल हुआ कि सायरन बजा, जो इमरजेंसी सायरन होता है, ये एनुअल रूटीन का ही काम होता है। ये पहले भी बजता है, कभी कभी बजता है, और इसका पहले रेडियो और टेलीविज़न पे बताया जाता है कि ये इतनी तारीख को हम इस सायरन का यूज़ करेंगे। और कहीं ना कहीं पहले इतने मतलब बड़े लेवल पे नहीं होता था। अभी क्या है, 11 टाइम जोन, मतलब रशिया के पूरे जितना जितना एरिया है सब, सभी शहरों में एक टाइम पे ही बजा के देखा गया। क्या है कि प्रिपरेशन रहती है और अब इसका महत्व इसलिए ज़्यादा बढ़ जाता है और इसकी चेक करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अभी सिचुएशन जो है दोनों कंट्रियों के बीच में, यूक्रेन और रशिया के बीच में बहुत पैनिक है, क्योंकि उधर से भी ड्रोन अटैक हो रहे हैं थे, तो अभी नाटो के साथ भी टेंशन बढ़ती जा रही है, ठीक है। तो इसलिए इन्होंने शायद दस बज के चालीस मिनट पे रूटीन चेक की तरह उसको सायरन को बजाया, पूरे शहरों में बजाया और एक बहुत हैवी आवाज़ के साथ सायरन को प्ले किया गया। बट ऐसा अभी कुछ भी नहीं है, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है कि कल बजा और आज फिर होगा। कुछ लोग पैनिक हुए क्योंकि जब हम रेडियो और टेलीविज़न तो यहाँ पे देखते ही नहीं है, और सबसे बड़ी बात है कि आप telegram के ग्रुप ऐसे नहीं फॉलो करते, यहाँ पे न्यूज़ दी जाती है इसके बारे में, तो प्रॉब्लम आती है। तो जब भी ऐसा कुछ होता है तो पहले आप किसी आपके जो भी आपके साथ कलीग्स रशियन काम कर रहा है उससे पूछ लीजिए कि ये होगा। कई कई रशियन को भी नहीं पता क्या होता है कि डेली रूटीन में काम में इतना बंदा बिजी होता है कि कई चीज़ों को कैप्चर कर पाना और सुन पाना मुझे लगता है इम्पॉसिबल होता है। हमारे लिए भी था, मेरे को तो जैसे रात में किसी से बात कर रहा था तो उसने मेरे को बताया कि मेरा कलीग है, उसने बताया कि कल सायरन बजेगा इतने बजे, तो वो ऐसे ऐसे मतलब एनुअली चेक करते हैं, प्रिपरेशन रहती है। ऐसा नहीं है कि जब डिजास्टर, देखो आ, किसी भी इमरजेंसी में या तो वो नेचुरल डिजास्टर हो या किसी के द्वारा अटैक किया गया हो, तो ये सायरन बजे ही ना तो और ज़्यादा नुकसान है। रेडियो पर भी उसी टाइम पे प्रसारण किया गया और ब्रॉडकास्टिंग की गई और उसी टाइम टेलीविज़न पे की गई। बट ऐसा कोई पैनिक होने की बात नहीं है। बट हाँ कि थोड़ा ये है कि सिचुएशन डिफ़िकल्ट है और इसीलिए इन्होंने इसको प्ले करके देखा कि क्या ये हम, ये हमारा काम ऐसा ना हो कि किसी शहर में ये काम ना करे और उसकी वजह से बहुत सारी दिक्कतें पैदा हो जाएं और हो सकता है बहुत बड़ा नुकसान हो जाए। इसीलिए इसको प्ले करके देखा और मुझे लगता है आने वाले टाइम में और भी ज़्यादा प्ले करके देखेंगे ऐसी चीज़ों को। आ, हो सकता है कि आने वाला टाइम में आ, लोगों को ट्रेनिंग भी दे, क्योंकि जो सिचुएशन है वो दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, ख़राब सुधरने की जगह ख़राब होती जा रही है, तो हो सकता है। और दूसरी चीज़ है, जो भी यहाँ पे रशिया में रह रहे हैं, जो भी वीडियो देख रहे हैं, अपने सारे डॉक्यूमेंट अपने साथ कैरी ज़रूर करना, क्योंकि आ, पुलिस पहले से ज़्यादा स्ट्रिक्ट हुई है, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हुई है। और दिसंबर तक ये जितने भी यहाँ मतलब इलीगली लोग, सॉरी, जो भी इलीगली रह रहे होंगे उन सबको यहाँ से बाहर करेंगे, रशिया से बाहर करेंगे। तो आप प्लीज़ जो भी यहाँ रह रहे हैं अपने डॉक्यूमेंट अपने साथ, सारे डॉक्यूमेंट अपने साथ कैरी करें, पासपोर्ट ओरिजिनल अपने साथ कैरी करें। धन्यवाद।